हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे से होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरे चैनल Kanchan Daily Lifestyle में आप सबका स्वागत है। आज है दिन 21 जून का। जी हाँ, 21 जून कंफर्म नहीं थी तो कर लिया। 21 जून है, मॉर्निंग का टाइम है और अर्ली मॉर्निंग जो भी मेरा रूटीन होता है वो सारा कुछ मैंने कंप्लीट कर लिया है। मतलब जो ब्रेकफास्ट और क्लीनिंग का काम होता है वो सब कुछ हो चुका है। आरुष स्कूल चले गए हैं और सुशील जी कंपनी चले गए हैं और उसके बाद मैं थोड़ा सा आराम करती हूँ, तो मैं यहाँ पे बैठी हुई हूँ और सोचा आप लोगों से थोड़ी बातें भी कर लूँ। अभी मुझे बहुत सारा काम अभी बाकी है, लेकिन दोस्तों आज फिर से ना जो मेरे हाथों में दर्द होता था ना, ये राइट हैंड में, वो फिर से स्टार्ट हो गया है। तो आज सोच रही हूँ कि मैं आगे का काम ये अपना कॉलर पहन के करूँगी, क्योंकि 2-3 दिन से ये पेन जो है मेरा शुरू हो चुका है। अभी क्या था ना, 3-4 महीने से काफ़ी मुझे आराम था, कोई भी पेन नहीं हो रहा था। आ, शायद मैं छुट्टियाँ चल रही थी, समर वेकेशन, और मैं बहुत आराम आराम से काम करती थी, तो मुझे इतनी तकलीफ़ कुछ भी नहीं हुआ था। मतलब एकदम लग रहा था ना मुझे कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। लेकिन अब फिर से जो स्कूल स्टार्ट हो गए हैं और जल्दबाजी में मुझे हर काम करना पड़ता है। सुबह की क्लीनिंग तो मैंने आप सबको बताया ही है, घर को झाड़ना और बहारना मुझे 1.5 घंटे का टाइम लग जाता है और उसी में मेरा हाथ जो है ना वो थक सा जाता है। उसके बाद तुरंत मैं लंच, ब्रेकफास्ट ये सब ये सब बनाने लगती हूँ। जल्दी जल्दी सारा काम रहता है। सुबह में कितना रश होता है ये सब जो मॉम्स हैं ना उनको पता होगा कि सुबह में सांस लेने तक की भी फुर्सत नहीं रहती है। तो मेरा यही प्रॉब्लम है, जब मैं बिना आराम किए मतलब एक के बाद एक लगातार और जल्दी जल्दी जब काम निपटाने लगती हूँ ना, तो ये मेरा प्रॉब्लम होता है। तो शायद इसी रीज़न से ये दोबारा से ये पेन स्टार्ट हो गया है। तो चलिए कोई नहीं, मैं फिर से इसे लगाऊंगी, मुझे काफ़ी राहत मिलती है इससे, तो वो ठीक हो जाएगा, घबराने की कोई बात नहीं है। अब तो ये मेरी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका है, इससे मैं अब भाग नहीं सकती हूँ। तो कोई बात नहीं, चलेगा, काम तो करना ही है, तो जैसे भी करूँ। और ये लगाने से मुझे राहत मिल जाती है। अब देखिए कब तक ये पेन मेरा सही होता है। अभी मुझसे ये फ़ोन भी नहीं पकड़ा जा रहा है, तो क्योंकि 3 दिन से लगातार मेरा पेन बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहा है मतलब। तो चलिए मैं अब मेरा अभी काम क्या-क्या बाकी है वो मैं पहले आपको दिखाती हूँ। उससे भी पहले मैं अपना कॉलर लगा लेती हूँ।
जब मेरे हाथों में पेन होता है ना तो इसको लगाते ही एक यहाँ पे ना एक दबाव सा महसूस होता है और काफ़ी राहत मिलती है मुझे। तो जब पेन होता है तभी ये लगाने का भी दिल करता है, पेन ना रहे तब लगाओ तो उस वक्त भी मेरा मन अजीब सा घुटन सी होने लगती है, उस वक्त ये अच्छा नहीं लगता है। लेकिन पेन के वक्त अगर इसको लगाती हूँ तो मुझे राहत मिलती है। और यहाँ पे मेरा शुभी भी नाश्ता कर चुका है। सबको हाय बोलो बेटा, हाय बोलो सबको। कितना धीरे से हाय बोल रहा है, लग रहा है कि थका हुआ। नाश्ता उसका हो चुका है। और काम देखिए मेरा कितना बाकी है, क्योंकि बैक कैमरा से आपको दिखाती हूँ। देखिए किचन की हालत, यहाँ दोनों जनों का दूध पड़ा हुआ है, मतलब काजल का और नीतू दीदी का। यहाँ मेरा दूध उबल रहा है। और आज मैंने ये आलू का चोखा फ्राई किया था, बच्चों को काफ़ी पसंद है वो है। इसको भी अभी खाली करके धोना है। ये बर्तन पड़े हुए हैं। और ये देखिए इसमें ना चींटियाँ लग गई थी, तो मैं अब इसको रखूँगी नहीं, इसको हटा दूँगी, बाहर डाल दूँगी। दिख रहे हैं आप, चींटियाँ आपको दिख रही होंगी, देख रहे हैं। गर्मी का मौसम है ना, चींटियाँ बहुत जल्दी लगती है। और ये कल के रोटियाँ हैं तो इनको भी मैं मतलब धोऊंगी, गाय को डाल दूँगी। और आज की रोटियाँ मेरी दो यहाँ पे पड़ी हुई हैं, दो, और उसको मेरा मुझे अभी नाश्ता करना है। सबने नाश्ता कर लिया है, अपने अपने लिए मैंने दो रोटियाँ बनाई थी। तो चलिए फटाफट से पहले इनको निपटा लिया जाए। किचन को साफ़ कर लेती हूँ। किचन को सफाई करने के बाद आज मुझे बनाना है कढ़ी, कढ़ी चावल बनाऊंगी, इसीलिए मैंने चोखा फ्राई किया है। कढ़ी के साथ ना चोखा अच्छा लगता है हम लोगों को, या कोई पकौड़े अच्छे लगते हैं। तो देखिए पकौड़े में अगर बनाना होगा तो मैं लौकी के पकौड़े बनाऊंगी, बना पाती हूँ कि नहीं, मन करेगा तभी बनाऊंगी, वरना नहीं बनाऊंगी। ए शुभी इधर गाय को दे दो बेटा, जाकर।
किचन को साफ़ करना हो तो सबसे पहले मैं बर्तनों को उनकी जगह पे लगा के रखती हूँ। तो किचन काउंटर पे जो बर्तन इधर उधर फैले हुए थे, जूठे कुछ गंदे, तो उनको मैंने सिंक में डाला और यहाँ टब के बर्तन भी मैं खाली कर रही हूँ। ये रात के बर्तन हैं, अभी तक मैंने इनको खाली नहीं किया था, तो इनको मैं खाली करके उनकी जगह पे लगा के रख दूँगी। उसके बाद मैं बर्तन को धोना स्टार्ट करूँगी। और ये कढ़ाई भी मैं अभी धोऊँगी नहीं, मैंने खाली ज़रूर कर दिया है पर धोऊँगी नहीं अभी, क्योंकि मुझे अभी कढ़ी तैयार करनी है। तो कढ़ी बनाने के लिए मैं इसी कढ़ाई का इस्तेमाल कर लूँगी, उसके बाद इसको धो लूँगी मैं। अब मेरी चोखा जो फ्राई करती हूँ तो मेरी कढ़ाई गंदी नहीं होती है, बिल्कुल बस ऑयली सी हो जाती है, गंदी बिल्कुल नहीं होती है। तो मैं क्यों दो बार मेहनत करूँ, उसी कढ़ाई को मैं यूज़ कर लूँगी। तो इससे मेरी मेरे लिए भी आसानी होगी, दो बार मुझे कढ़ाई नहीं धोनी पड़ेगी, क्योंकि मेरे हाथों में वैसे भी बहुत सारा पेन है और काम की भाई कमी तो रहती नहीं है घर में। तो दोस्तों मेरे बर्तन तो धुल गए, अब मैं किचन की सफाई करूँगी। उससे पहले मैं ये पनीर को फ्रिज में डाल दूँगी। ये पनीर मैंने रात में बनाया था, पिछले व्लॉग में आपने देखा होगा मैं जो बताया था कि मेरे जो दो बहुत सारे दूध बच गए हैं, उनको या तो मैं दही जमा दूँगी या फिर पनीर बना लूँगी। तो मैंने रात में पनीर ही बना के टांगा हुआ था, तो उसी पनीर को मैं सुबह में निकालना भूल गई थी और अभी मैंने उसको फ्रिज में डाल के रखा है। और फिर मैंने अपनी किचन की सफाई शुरू कर दी है। आ, खाना अभी तो मुझे बनाना है लंच, लेकिन उससे पहले मैं सफाई कर देना मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि गंदे काउंटर पे काम करना मुझसे नहीं हो पाता है। मुझे अपना काउंटर बिल्कुल भी क्लीन चाहिए एकदम, उसके बाद ही मैं कोई खाना वाना बनाती हूँ। ऐसा नहीं कि गंदा काउंटर पड़ा है उसी पे मैं कुछ बनाने का शुरू कर दूँ, इस ये मुझसे नहीं हो पाता है। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से मैंने अपने काउंटर को, अपने गैस स्टोव को अच्छी तरह से मैंने क्लीन कर दिया है। उसके बाद मैं अपने कढ़ी की मैंने तैयारियाँ की थी, फिर मैंने कढ़ी भी बनाना स्टार्ट किया। कढ़ी बनाते वक्त मेरा किचन काउंटर उतना गंदा भी नहीं होता है, तो लेकिन फिर से मैं उसकी सफाई ज़रूर करती हूँ कुछ भी बनाने के बाद। तो देखिए यहाँ पे मेरी कढ़ी भी बन रही है। मैंने जो मुझे बूंदिया वगैरह तैयार करनी थी वो सारे कुछ मैंने कर लिया है। अब मैंने ये दही और बेसन का जो घोल है वो डाल दिया है। और आप देख ही रहे हैं इतना कुछ करने के बाद भी मेरा किचन काउंटर एकदम साफ़ है, गैस स्टोव भी मेरा उतना गंदा नहीं हुआ है। लेकिन फिर भी मैं कढ़ी बनाने के बाद भी अपने गैस स्टोव को साफ़ ज़रूर करती हूँ। कढ़ाई पे ढक्कन लगाने के बाद मुझे याद आया था कि अरे यार अभी तो मैंने अपनी हरी मिर्ची को डाला ही नहीं है। मैं हरी मिर्ची हमेशा लंबे साइज़ में काट के लास्ट में डालती हूँ, क्योंकि वो ना दही वाले जो मिर्ची होती है ना, वो खट्टे खट्टे से लगते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है उनका। तो कढ़ी मेरी अभी उबल रही है और यहाँ पे देखिए मेरा इतना सारा काम अभी और फैला हुआ है। मेरी वॉशिंग मशीन पूरा कपड़ों से ना फुल हो चुकी है, तो इसको भी मैं चलाऊँगी और लेकिन इसको मैं शाम को चलाऊँगी। शाम को जब आरुष आ जाएगा स्कूल से तो उसके यूनिफॉर्म भी इसमें मैं डाल दूँगी। तो आज इसको कैसे भी मुझे चलाना है। और ये जो कपड़े हैं ये कल रात में मैंने फ़ोल्ड किए थे लगी, लेकिन यहीं पे मैंने इनको छोड़ दिए हैं। तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है तो मैंने इनको अभी जगह पे उनको लगा के रखा नहीं था, तो ये भी काम मेरा अभी पड़ा हुआ है। तो बस मेरी तबीयत की वजह से, तबीयत ठीक रहती तो ये काम भी मेरा निपट चुका रहता, लेकिन कभी-कभी क्या हो जाता है तबीयत ठीक नहीं रहती है तो कुछ ऐसे काम जो एकदम से इम्पोर्टेंट नहीं होते हैं, जिनको छोड़ कर भी काम चल सकता है, तो हम लोग थोड़ा छोड़ देते हैं और कर भी लेना चाहिए। अपने आप को ज़्यादा स्ट्रेस में नहीं डालना चाहिए। आपका शरीर जितना काम कर सकता है आप उतना ही करो, उसको और ज़्यादा स्ट्रेस करोगे तो हो सकता है आपकी तबीयत और भी ज़्यादा बिगड़ जाए। तो अच्छा है कि अपने आप के क्षमता के अनुसार ही हम अपना काम संभालें।
तो कल मैंने नहीं रखा था, आज रख दिया, तो इसमें कोई बात बड़ी बात नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और बच्चे वैसे भी स्कूल चले जाते हैं तो अगर मैं सोफ़े पे भी कपड़े रख देती हूँ तो कोई उनको ख़राब करने वाला तो है नहीं, वरना वो रहते हैं घर में तो डर रहता है कि भाई फ़ोल्ड करके रखा है और कहीं वो ख़राब ना कर दें। लेकिन अभी तो वो सब स्कूल चले जा रहे हैं, पुच्चू का भी स्कूल स्टार्ट हो चुका है और आज मेरे शुभी को भी अपने थेरेपी क्लास के लिए जाना है, तो वो अभी नहाकर आ चुके हैं। मैं उनके बालों में ऑयलिंग कर रही हूँ। अभी मेरे दोनों बच्चों के बाल काफ़ी ज़्यादा बड़े हो गए हैं। ये संडे को मैं इनके बाल सैलून भेजूँगी बाल कटवाने के लिए। काफ़ी ज़्यादा बड़े हो गए हैं और बहुत जल्दी जल्दी इनके बाल बड़े हो जाते हैं, तो इसीलिए मैंने ऑयलिंग कर दी ताकि बाल थोड़े सेट रहें, क्योंकि भाई कहीं भी स्कूल जाओ तो बाल थोड़ा सेट रहें बच्चों के तो अच्छे लगते हैं। आरुष के तो स्कूल में कंप्लेन भी होने लगती है कि बाल जल्दी से कटवाओ, तो ये होने लगता है। तो इसलिए मैंने आरुष को भी ऑयलिंग की थी और अभी शुभी को भी कर दिया है। और यहाँ देखिए मेरी कढ़ी बिल्कुल रेडी हो गई है और ये कढ़ी भी मसाले वाली कढ़ी है दोस्तों, जैसे मैंने पिछली बार बताया था, और बहुत ही टेस्टी बनी थी, तो इसलिए अब इसलिए मैंने फिर से एक बार मसाले वाली कढ़ी बनाई है। तो मेरी कढ़ी रेडी हो चुकी है और अब जो ये कढ़ाई निकली है मेरी, तो उसको भी मैं धो के हटा दूँगी। उससे पहले मैं अपने गैस स्टोव को एक बार और अच्छी तरह से साफ़ कर लूँगी। बहुत ज़्यादा गंदे नहीं हुए हैं, आप देख ही रहे हैं, सब तो आपके सामने ही है। गंदे ज़्यादा नहीं हुए, लेकिन फिर भी मैं अपनी तसल्ली के लिए एक बार गैस स्टोव और काउंटर को साफ़ कर लेती हूँ। तो दोस्तों फाइनली किचन का काम मेरा सब कुछ निपट चुका है। लास्ट में बारी आती है किचन के फ्लोर की सफाई की। खाना वगैरह बनाने के बाद मैं एक बार किचन के फ्लोर की सफाई ज़रूर कर लेती हूँ, इससे मेरा किचन सारा दिन एकदम साफ़ सुथरा दिखता है। तो दोस्तों आज का व्लॉग मैं यहीं तक रखूँगी। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा, तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। मेरा वीडियो अगर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye, take care.